DekhBinaBreak।
डाउनलोड TAK App.
नमस्कार, ताजा तरीन हलचलों के साथ आपके सामने मैं हूं आशुतोष मिश्रा। दरअसल वक्त बदल रहा है और वक्त के साथ बदल रहे हैं कैंपस के अंदर की सियासत। आज के इस वीडियो में हम आपको दो तस्वीरें दिखाएंगे। दोनों तस्वीरों को देखकर आपको फैसला करना है कि आखिर आज राजनीति किस ओर जा रही है और भविष्य में छात्र राजनीति से निकलकर आने वाले नेता किस तरफ होंगे। कन्हैया कुमार को तो आप जानते ही होंगे, वही कन्हैया कुमार जिन पर यह आरोप है कि उन्होंने JNU के अंदर एक ग्रुप बनाकर देश विरोधी नारे लगवाए थे। मामला काफी तूल पकड़ा और फाइलों के बीच उलझकर रह गया। मौजूदा दौर में दो यूनिवर्सिटी सुर्खियां बटोर रही हैं, पहली JNU और दूसरी BHU. JNU की जो समस्या अपने वीसी से है, वही BHU में मुस्लिम संस्कृत शिक्षक को लेकर है। JNU मामले में छात्र वीसी को संघ में भेजने पर आमादा हैं, जबकि BHU के छात्र चाहते हैं कि मुस्लिम टीचर मदरसे का रुख करे। अब जरा पूरा मामला क्या है यह भी आपको बताते हैं। दरअसल JNU ने 23 अक्टूबर से JNU कैंपस के गेट बंद करने का नया नियम लागू किया था। इसकी जानकारी अंतर्राष्ट्रीय अध्ययन विभाग के डीन की ओर से मिले एक नोटिस के जरिए छात्रों को दी गई थी। इस नोटिस में रूम नंबर 16, कॉमन रूम्स और एस I S 1 और एस I S 2 के मेन गेट को लेकर नया नियम लागू किया गया। ऑल इंडिया स्टूडेंट्स एसोसिएशन ने प्रशासन पर कैंपस के गेट शाम 6 बजे के बाद बंद करने के नए नियम पर विरोध जताया। ऑल इंडिया स्टूडेंट्स एसोसिएशन ने कहा कि कैंपस के गेटों को शाम 6 बजे बंद कर देना आवाजाही की स्वतंत्रता को सीमित करना है। प्रशासन ने यह भी कहा कि यह कदम छात्रों की सुरक्षा सुनिश्चित करने और बाहरी लोगों के इमारत में प्रवेश को रोकने के उद्देश्य से लिया गया है। वहीं पूर्व छात्र संघ अध्यक्ष एन साई बालाजी का कहना है कि कुलपति स्टूडेंट को पढ़ने लिखने का सही माहौल नहीं दे पाया है। अब स्टूडेंट कम्युनिटी अपनी स्टडी के लिए किसी भी तरीके से टाइम निकाल रहे हैं तो उस पर भी पहरेदारी की जा रही है। तो वहीं इस बारे में JNU प्रशासन ने सुरक्षा व्यवस्था पर हवाला दिया था। प्रशासन ने कहा कि इमारत में 4 प्रवेश द्वार हैं और सभी से छात्रों के प्रवेश की निगरानी करना थोड़ा मुश्किल है। JNU के नए नियमों के मुताबिक एक सीटर कमरे का मासिक किराया 20 रुपए से बढ़कर 600 रुपए होगा। दो लोगों के लिए कमरे का किराया 10 रुपए से बढ़कर 300 रुपए होगा। छात्रों के प्रदर्शन के बाद इसमें बदलाव हुआ और इसे क्रमशः 300 और 150 रुपए कर दिया गया। सरकार ने इसे मेजर रोलबैक यानी भारी कटौती के तौर पर पेश किया, लेकिन उसके बाद भी विरोध प्रदर्शन चलता रहा। कईयों को गिरफ्तार किया गया, कई ऐसे भी छात्र थे जो लाठीचार्ज के कारण अस्पताल तक पहुंच गए। अब अगर BHU की बात करें तो यह मामला JNU से थोड़ा अलग है। दरअसल BHU के छात्र इस बात को लेकर आहत हैं कि संस्कृत विभाग में संस्कृत पढ़ाने के लिए एक मुस्लिम शिक्षक का चयन हुआ है। हालांकि BHU प्रशासन का कहना है कि जिस मुस्लिम शिक्षक को संस्कृत पढ़ाने के लिए रखा गया है, उन्होंने यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यानी यूजीसी के सभी मापदंडों को पूरा किया है, टेस्ट पास किया है और फिर उनका चयन किया गया है। BHU में मुस्लिम शिक्षक फिरोज खान को इंसाफ मिलेगा या नहीं, इसका फैसला वक्त करेगा। अब बात कर ली जाए सोशल मीडिया पर हॉट ट्रेंड बन चुके JNU पर। JNU का ट्रेंड में बने रहना कोई नया नहीं है। शायद ही कोई हफ्ता ऐसा बीतता होगा जब यूनिवर्सिटी चर्चा में ना आती हो। इस बार यूनिवर्सिटी जिस वजह से चर्चा में आई है वो है फीस का बढ़ना। मगर जब इस पूरे आंदोलन की गहनता से अवलोकन करें तो यहां थ्योरी बिल्कुल अलग है। कह सकते हैं कि JNU मामले में फीस तो बस एक बहाना है, असल परेशानी वीसी है। वीसी ने जिस दिन से यूनिवर्सिटी को ज्वाइन किया है उसी दिन से उनका प्रयास परिसर के छात्र छात्राओं को अनुशासित करने का है और वीसी के इसी प्रयास से कैंपस के अंदर बवाल मच गया है। लेकिन सवाल यह उठता है कि वीसी का उधम मचाते छात्रों को अनुशासित करना बुरा है? जवाब है नहीं। किसी भी शिक्षण संस्थान के लिए अनुशासन उसका मूल होता है, BHU में भी और JNU में भी। कह सकते हैं कि इन दोनों ही जगहों पर सारा खिलवाड़ इसी मूल के साथ ही हो रहा है। छात्रों का काम पढ़ना है, कोई भी पढ़ाए, कोई भी अनुशासित करे, तर्क लाख हो सकते हैं, बातें कितनी भी हो सकती हैं, मगर दोनों ही मामलों को देखकर साफ है कि गलती छात्रों की है। अब यह फैसला जनता को करना है कि जो कुछ भी JNU और BHU में छात्रों के साथ हो रहा है वो सही है या फिर गलत। जवाब जनता दे, जवाब जनता को ही देना है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक भी करें और सब्सक्राइब हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर कर लें। नमस्कार।